Assalamu alaikum class, how are you all? I hope you all are well. And now you are with the Bio means life, biology. चलिए शुरू करते हैं आज की न्यू वीडियो। ठीक है जी, टॉपिक जो है वो कंटिन्यू चल रहा है हमारा। पहले हमने पढ़ा था यूनिसेलुलर के बारे में, अब उसके नेक्स्ट वीडियो में हमने देखा कि कॉलोनियल Organisations के बारे में। आज हम पढ़ने जा रहे हैं मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के बारे में। तो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स कैसे लिंक कर रहे हैं हमारे पास, ऑर्गेनाइजेशन से लिंक कर रहे हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? मल्टीसेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है। जो ये वो Organisations होती है जिसके अंदर मल्टीसेलुलर्स होते हैं, यानी कि मल्टीसेलुलर का मतलब है जिसके अंदर वो ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर दो या दो से ज़्यादा सेल्स मौजूद हैं, यानी कि मैनी सेल्स मौजूद है सिंपली अगर हम कहें तो। दो बेस्ट एग्जाम्पल हैं आपके पास, एक प्लांट से है वो है ब्रासिका कॉम्पेस्ट्रिस, और दूसरी एग्जाम्पल है आपके पास Frog की, एनिमल से रिलेटेड। इसको साइंटिफिक लैंग्वेज में कहें या साइंटिफिक जो हमारे पास नेमिंग है Frog की, वो क्या है? Rana tigrina है। तो हाईलाइट कर देती हूँ कि Rana tigrina, Rana tigrina याद रखा करें, RANA Rana tigrina, TIGRINA Rana tigrina। तो ये किसका नाम है? ऑफ कोर्स Frog का नाम है, और साइंटिफिक नेम है किसका? Frog का। Rana tigrina is the scientific name of the spotted frog. अच्छा, स्पॉटेड Frog का मतलब है यानी कि जिस पर स्पॉटिंग की जा रही है, इसके बारे में बात की जा रही है, ठीक है जी। Found commonly in our region, जाहिर सी बात है बाहर देखे होंगे अपने इलाके में मिल जाते हैं यार आपको, ठीक है जी, अगर हाइबरनेशन के प्रोसेस में ना गए हों तो। Rana tigrina जो है आपके पास, यानी कि Frog जो है बेसिकली वो आपके पास आता है मल्टीसेलुलर Organisations के अंदर। क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे सेल्स मौजूद हैं, बहुत सारे tissues मौजूद हैं, ठीक है जी। अच्छा, तो हम यहाँ पे हाईलाइट कर देते हैं क्या है, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म है या एनिमल है। It lives in both. अच्छा, इसकी जो क्वालिटी है, स्पेशलिटी क्या है कि ये दोनों जगहों पर रहता है। बोथ मीन्स वाटर में भी मिलेगा आपको और उसके साथ साथ आपको ज़मीन पर भी मिलेगा, ठीक। या हम इस तरह से भी कह सकते हैं जो उसकी अर्ली स्टेजेस ऑफ लाइफ होती हैं, जो ज़िंदगी की इब्तिदा के जो शुरू के अयाम होते हैं इसके, तो वो जो टेडपोल की फॉर्म के अंदर, तो वो अंडर वाटर होते हैं, ठीक। उसके बाद जैसे इसकी टेल निकल आती है, ये जो होता है अपने आगे स्टेजेस में जो होता है एडल्ट फॉर्म में आने लगता है, तो ये जो होता है जंप आउट कर देता है वाटर से बाहर और लैंड पे ज़िंदगी गुजारता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो वाटर में दोबारा नहीं जा सकता, जाता है दोबारा भी, ठीक है जी। अच्छा, फिर आ जाते हैं इसके इंपॉर्टेंट पार्ट पे, वो ये है its body is divided into two parts. इसकी जो बॉडी है ना बेसिकली वो दो पार्ट पे डिवाइडेड है। एक हो गया हमारे पास हेड, दूसरा हमारे पास है ट्रंक, ठीक। अच्छा, हेड और ट्रंक किसको कहते हैं? ये वो पार्ट जहाँ पे आपके पास सेंसरी ऑर्गन्स मौजूद होते हैं, इसको हम हेड कहते हैं, और उसके अलावा जो पूरा पार्ट है ये क्या कहलाता है? ट्रंक कहलाता है, ठीक।
अच्छा, इसके बाद जो अब फिर आप इन दोनों, क्योंकि दो पोर्शन है ना, अब आपके दिमाग में एक चीज़ आएगी इसकी नेक किधर है, तो it has no neck, ठीक है जी, इसके अंदर नेक नहीं होती, there is no neck, दो कोई नेक नहीं होगी क्योंकि दोनों जो है अटैच फॉर्म में है, दोनों जो उसके पास हेड और ट्रंक है वो अटैच्ड है। अच्छा, its body is made up of organ system with different organs. जैसा कि हम जानते हैं कि आप Frog जो है वो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म है और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म वो होते हैं जिनके अंदर बहुत सारे सेल्स मौजूद होते हैं। तो याद रखें जब बहुत सारे सेल्स होंगे तो सेल्स की टाइप्स भी होती हैं, ठीक। तो लेकिन जो सेम टाइप के सेल होते हैं वो आपस में कंबाइन हो जाते हैं और क्या बनाते हैं, tissues बनाते हैं। और उसी तरह के बहुत सारे अलग डिफरेंट पार्ट्स के जो tissues होते हैं वो आपस में कलेक्टिवली वर्क करते हैं और एक ऑर्गन बनाते हैं। इस तरह से आपके पास जो डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं वो collectively in a specific time period अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं, वो क्या बना देते हैं, ऑर्गन सिस्टम। जैसे हम बात करें ह्यूमन बॉडी के अंदर तो हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, ये सारे सिस्टम्स हमारे अंदर मौजूद हैं, ठीक। तो हम ज़्यादातर ये एक्सपेरिमेंट करते हैं Frog के ऊपर, क्योंकि Frog के अंदर भी ये सारे एक्सपेरिमेंट्स सॉरी सारे जो है आपके पास सिस्टम्स मौजूद हैं, ठीक। उसके बाद आ जाते हैं हम all organs are made up of different tissues. पहले डिस्कस कर चुके हैं, जितने भी आपके पास ऑर्गन्स हैं वो किससे मिलके बनते हैं, tissues से मिलके बनते हैं, और tissues किससे मिलके बनते हैं, वो सेल से मिलके बनते हैं। तो यहाँ पर जो है जितने भी ऑर्गन्स हैं आपके पास वो किससे मिलके बने हैं, डिफरेंट tissues से। अच्छा, यहाँ एक बात मैं यहाँ क्लियर कर दूं कि tissues हमेशा सेम सेल से मिलके बनते हैं, जो एक जैसे सेल्स होते हैं, एक जैसे जिनका फंक्शन होता है, वो आपस में कंबाइन होते हैं तो tissues बनाते हैं। लेकिन ऑर्गन कैसे बनते हैं, जब डिफरेंट टाइप्स के tissues आपस में कंबाइन होंगे तो ऑर्गन्स बनेंगे, ठीक है जी। तो क्या क्या ऑर्गन्स इसके अंदर मिलते हैं हमको, सच एज एपिथेलियल, ग्लैंडुलर। अच्छा, एपिथेलियल यानी कि एपिथेलियल लेयर जो tissues, वो tissues होते हैं, सुपरफिशियली बता रही हूँ क्योंकि आगे हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। एपिथेलियल tissues वो होते हैं जो स्किन की लाइनिंग कर रहे होते हैं, इनर और आउटर, अंदर की तरफ भी और बाहर की तरफ भी, ठीक, यानी कि कवरिंग कर रहे होते हैं। जैसे आपकी स्किन की जो आउटर मोस्ट लेयर है ना, जैसे एपिथेलियल इसको कर सकते हैं, या इंटरनल लाइनिंग किसी भी ऑर्गन की क्या कहलाती है, एपिथेलियल tissues से मिलकर बनती है या एपिथेलियल लाइनिंग कहलाती है। ग्लैंडुलर tissues वो tissues होते हैं जो आपके पास मिक्सचर है दोनों, एंडोक्राइन का और एक्सोक्राइन का, दोनों का। अच्छा, ये प्रोड्यूस क्या करते हैं, हार्मोन्स प्रोड्यूस कर रहे हैं। फिर आप आ जाइए मस्कुलर पे। मस्कुलर tissues वो tissues होते हैं जिसके अंदर मसल्स मौजूद होते हैं यहाँ, ठीक है जी, यानी कि जो वो मस्कुलर सेल्स आपस में कंबाइन होते हैं क्या बनाते हैं, tissues बनाते हैं। उन tissues को क्या कहते हैं, मस्कुलर tissues कहते हैं। फिर है आपके पास नर्वस tissues. नर्वस tissues जो है वो कोऑर्डिनेशन में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है जी, और उसके अंदर जो मौजूद होते हैं वो एज अ सेल न्यूरॉन्स काम करते हैं, ठीक।
फिर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे पास, Frog लिव नियर डिच, कहाँ कहाँ मिलेंगे आपको? पूल्स में मिलेंगे और पॉन्ड्स में मिलेंगे, स्टैग्नेंट वाटर या स्ट्रीम में, ठहरे हुए पानी के अंदर, फ्रेश वाटर के अंदर ज़्यादातर मिलेंगे आपको। और ऐसे वाटर अगर रिवर में भी मिलेंगे तो इस तरह का होगा स्लो मूविंग रिवर, यानी कि कम बहता हुए पानी के अंदर आपको मिलेंगे, ज़्यादातर मिल सकते हैं, ठीक। इसके बाद है it feeds on small. अच्छा क्या खाते हैं, तो जाहिर सी बात है ये किस पे डिपेंड कर रहे हैं, ये डिपेंड करते हैं स्मॉल इंसेक्ट्स के ऊपर। I hope कि क्लियर होगा आपको। जो चीज़ें हाईलाइट की हैं उनको रखिए, लिख लीजिए और उनके थ्रू उस पर नोट बनाइए और क्लियर याद कर लीजिए। ओके जी, अब आ जाते हैं क्लास हम Exams point of view के ऊपर कि किस तरह से सवाल आ सकता है बोर्ड में एग्जाम में आपके पास। तो वही तरीका, दो तरीके हैं आपके पास, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट का, ठीक। और नीचे वाला पोर्शन देख लीजिए, नीचे आपके पास गिवन है, डायरेक्ट गिवन है, write a short note on Rana tigrina और Frog. तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, सिंपली आपके पास क्वेश्चन गिवन है कि Rana tigrina के बारे में आप शॉर्ट नोट लिख दीजिए, या फिर अगर हम बिल्कुल ही कॉमन नेम ले रहे हैं तो फिर Frog आ जाता है, ठीक। लेकिन जो है सवाल डायरेक्ट आता नहीं है, ठीक है जी, कुछ पेचीदगियाँ होती हैं, तो सवाल इस तरह से भी आ सकता है, write a short note on multicellular organisations, कि मल्टीसेलुलर Organisations के ऊपर आपने नोट लिखना है। अच्छा, अगर इस तरह से आए कि मल्टीसेलुलर Organisations, तो और याद रखें कि मल्टीसेलुलर Organisations में हमने दो ऑर्गेनिजम्स पढ़े हैं, एक है हमारे पास Rana tigrina और दूसरा है हमारे यानी कि Frog, और दूसरा है हमारे पास ब्रासिका कंपेस्ट्रिस जो प्लांट में आता है, ठीक। तो अगर ये टर्म आए मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, ठीक है जी, इसको हाईलाइट कर लेते हैं। अगर ये टर्म आए आपके पास मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स ऑर्गेनाइजेशन सॉरी, तो आपने क्या करना है, दोनों पर ही लिखना है, यानी कि दोनों को मर्ज करके लिखना है। पहले इस पर लिख दीजिए, फिर ब्रासिका कंपेस्ट्रिस पर लिख दीजिए। और सेम यही है, अगर मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी आए तो आपके पास, अगर आपसे कहें कि किसी एक पर लिख दें तो फिर आपने Rana tigrina पे लिख दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर कहें आपको कि आपने दोनों ऑर्गेनिजम्स पे लिखना है मल्टीसेलुलर जो आपकी बुक में गिवन है, तो फिर आपने दोनों लिखने पड़ेंगे। और अगर फिर इस तरह का कोई सवाल आए कि write a short note on multicellular animal, तो फिर एनिमल में तो फिर आप यही लिखेंगे, आपको पता है कि मल्टीसेलुलर भी हो और एनिमल भी हो तो वो Rana tigrina यानी कि Frog है, और मल्टीसेलुलर प्लांट हो तो फिर आप ब्रासिका कंपेस्ट्रिस पर चले जाएंगे, ठीक है जी। तो ये कुछ तरीके हैं आइडेंटिफाई करने के सवाल को, क्योंकि देखें कभी कभार हम सोचते हैं ना कि चिटिंग कर लें, कुछ कर लें, तो एक बात याद रखें कि नकल के लिए भी ना अक्ल की ज़रूरत होती है। मतलब आप Rana tigrina का पर्चा लेके चले गए और ना इंतज़ार कर रहे हैं, Rana tigrina नहीं आया, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स आ गए, अब आप बैठे हैं, अब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स क्या है, भाई आपको पता होना चाहिए कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स क्या है। तो इसी वजह से कहते हैं कि नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है।
Thanks for watching and subscribe the channel.